हर किसी की डिमांड होती है कि घर पे हमें होटल वाली, ढाबे वाली ग्रेवी खाने को मिल जाए। तो आज हम वही ग्रेवी घर पर बनाकर तैयार करेंगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है, बनाना इसको बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम घी डाल देंगे। तो यहाँ पे हम खड़े मसाले लेंगे, जिसमें दालचीनी, दो लौंग, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची और छोटी इलायची मैंने ली है। तो इन सबको हम घी में डाल देंगे। तो इसमें अब हम प्याज डाल देंगे और प्याज को हम पाँच मिनट तक हल्का सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो ये देखिए, प्याज जो है वो हमारा हल्का सा सॉफ्ट भी हो चुका है और हल्का सा इसके ऊपर थोड़ा सा कलर भी आ चुका है। तो इसमें अब हम अदरक डाल देंगे और साथ ही लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और डालने के बाद हल्का सा इसको हम चला लेंगे और इसमें अब हम टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने पाँच से छः टमाटर लिए थे जिनको मैंने इस तरह से काट लिया और टमाटर हम इसके बीच में डाल देंगे और डालने के बाद टमाटर हम इसमें मिला देंगे और मिलाने के बाद हम प्याज और टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। और इसमें अब हम मगज़ और थोड़े से काजू डाल देंगे, जो ग्रेवी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। होटल वाले इसको डालते हैं तभी इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है और इसके साथ जो ग्रेवी का टेक्सचर है वो भी बहुत ही बढ़िया आएगा। तो डाल लेंगे इसको हम और चला देंगे और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और पानी डाल के इसको हम प्लेट के साथ कवर कर देंगे और इसको हम पका लेंगे। और बीच बीच में से इसको हम दो तीन बार अच्छी तरह से चला लेंगे। तो यहाँ पे हम एक कटोरी ले लेंगे जिसमें हम नमक डाल देंगे। स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे। स्वाद के अनुसार इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। थोड़ी सी इसमें मैं हल्दी डाल दूँगी। थोड़ा सा इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे और थोड़ी सी काली मिर्ची डाल देंगे। साथ ही इसमें हम भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे और पानी डालकर इसको हम चला लेंगे और इसका हम पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो ये लीजिए, पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो इसको अब हम साइड पर रख देंगे। तो ये देखिए, प्याज और टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको हम थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही इनको हम ग्राइंड करेंगे। गरम बिल्कुल भी इनको हम ग्राइंड नहीं करेंगे। तो ये लीजिए, मिक्सचर हमारा ठंडा हो चुका है। तो चलिए इसको अब हम ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करने के लिए इसको हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे।
ढक्कन लगाकर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये लीजिए, इसको हमने ग्राइंड कर लिया और उसी कढ़ाई में हम एक बार फिर से घी डाल देंगे और इसमें हमने जो सूखे मसाले के पेस्ट बनाकर तैयार किए उसको डाल देंगे और डालकर इसको हम दो मिनट तक घी में इस तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए, मसाले हमारे फ्राई हो चुके हैं और घी भी इनके ऊपर आ चुका है। तो इसमें अब हम ग्राइंड किया हुआ हमारा जो मिक्सचर है उसको डाल देंगे और डालने के बाद इसको हम मसालों में अच्छी तरह से मिला देंगे। और हमने इसमें मसाले भूने हैं तो इसमें बहुत ही बढ़िया खुशबू आने लगी है। तो इसको हम इस तरह से चला लेंगे और चलाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। जिस जग में हमने सभी मसाले ग्राइंड किए हैं उस जग में थोड़ा सा पानी डालकर इसमें हम डाल देंगे ताकि जो मसाला इसके साथ लगा हुआ था वो भी इसमें चला जाए। तो चला लेंगे एक बार फिर से हम। तो बिल्कुल होटल वाली ग्रेवी आप घर पर बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसमें अब हम फूड कलर डाल देंगे। आप अगर फूड कलर स्किप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे फूड कलर स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन फूड कलर डालने से ग्रेवी का जो कलर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। तो चला लेंगे अच्छी तरह से इसको हम। तो ये देखिए, फूड कलर डालने से इसका जो कलर है वो चेंज हो चुका है। तो बहुत ज़्यादा इसमें मैंने कलर नहीं डाला, बस थोड़ा सा ही कलर इसमें मैंने डाला है। तो थोड़ा सा इसमें मैंने पानी डाल दिया और पानी डाल के इसको हम प्लेट के साथ कवर कर देंगे और कवर करके इसको हम 10 मिनट तक पकने देंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं तो प्लेट को हम उतार देंगे। चला लेंगे एक बार फिर से हम। तो चलाने के बाद इसमें हम क्रीम डालेंगे। तो यहाँ पे मैं चार से पाँच चम्मच इसमें क्रीम डाल रही हूँ। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप मलाई को हल्का सा पतला कर लें और इसमें डाल दें। उसके साथ भी सब्जी का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसमें अब हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी यहाँ पे ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे कसूरी मेथी स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन कसूरी मेथी के साथ जो ग्रेवी है वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो तैयार है हमारी होटल और ढाबे वाली ग्रेवी, जो देखने में बहुत ही बढ़िया लग रही है, जितनी देखने में बढ़िया लग रही है और ये खाने में उतनी टेस्टी बनी है। तो ये देखिए, इसका जो टेक्सचर है बहुत ही बढ़िया आया है। आप भी कीजिए ट्राई। होप करती हूँ वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।